उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार ने आज कैबिनेट की बैठक बुलाई, जिसमें कई अहम फैसलों पर मुहर लगाई गई, जिसमें सबसे ज्यादा चर्चा है उत्तर प्रदेश और नोएडा में पुलिस कमिश्नरी सिस्टम को मंजूरी देने की, जिसे लेकर योगी सरकार अपनी वाहवाही कर रही है। तो वहीं बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने राज्य सरकार के फैसले को लेकर जबरदस्त तंज कसा है। योगी आदित्यनाथ सरकार अक्सर अपने फैसलों को लेकर सुर्खियों में रहती है। कभी विपक्ष उनके फैसलों की तीखी आलोचना करता है तो कभी सलाह देता है। ऐसे में अब योगी सरकार ने एक और अहम फैसले पर मोहर लगाई है, जिस पर सियासत भी तेज हो गई है। दरअसल योगी आदित्यनाथ सरकार ने लखनऊ और नोएडा में पुलिस कमिश्नरी सिस्टम को मंजूरी दे दी है। पुलिस कमिश्नरी प्रणाली में उप पुलिस अधीक्षक से ऊपर जितने अधिकारी होते हैं, उनके पास मजिस्ट्रेट स्तर की शक्ति होती है, मगर थाना अध्यक्ष और सिपाही को वही अधिकार रहेंगे जो उन्हें फिलहाल मिले हुए हैं। इस बारे में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि पिछले 50 साल से बेहतर और स्मार्ट पुलिसिंग के लिए पुलिस आयुक्त प्रणाली की मांग की जा रही थी। हमारे कैबिनेट ने ये प्रस्ताव पास कर दिया है। सीएम योगी ने कहा कि एडीजे स्तर के अधिकारी पुलिस आयुक्त होंगे, जबकि नौ एसपी रैंक के अधिकारी तैनात होंगे। उन्होंने कहा कि एक महिला एसपी रैंक के अधिकारी महिला सुरक्षा के लिए इस सिस्टम में तैनात होगी। एक तरफ सीएम सरकार के फैसले की वाहवाही कर रहे थे, तो वहीं बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने ट्वीट करते हुए सरकार को आड़े हाथों लिया। मायावती ने लिखा, उत्तर प्रदेश में केवल कुछ जगह पुलिस व्यवस्था बदलने से नहीं, बल्कि आपराधिक तत्वों के विरुद्ध दलगत राजनीति से ऊपर उठकर सख्त कानूनी कार्रवाई करने से ही प्रदेश की बदहाल कानून व्यवस्था में सही सुधार आ सकता है, जिसकी तरफ सरकार को जरूर ध्यान देना चाहिए। आपको बता दें कि ये कोई पहला मौका नहीं है जब मायावती ने योगी सरकार को घेरा हो। इससे पहले भी वो कानून व्यवस्था से लेकर शिक्षा व्यवस्था पर योगी सरकार को आईना दिखा चुकी हैं। ऐसे में एक बार फिर उन्होंने योगी सरकार को तल्ख तेवर दिखाए हैं। अब योगी सरकार इस पर क्या कुछ कहती है, ये देखना होगा। DBLIVE की रिपोर्ट।